दोस्तों, आपने डेटा को रिसीव और सेंड करने के लिए Bluetooth का उपयोग मोबाइल, लैपटॉप, कंप्यूटर और अदर डिवाइसेस में किया होगा। और हम सभी जानते हैं कि Bluetooth एक वायरलेस कनेक्शन है और यही Bluetooth Technology की खास बात है, जो कि कुछ मीटर्स के दायरे के अंदर रेडियो फ्रीक्वेंसी में काम करती है। दोस्तों, अब जानते हैं Bluetooth को नाम किसने दिया और इसकी खोज कब और किसने की थी। दोस्तों, Bluetooth को सबसे पहले सन 1994 में हार्टसन द्वारा डेवलप किया गया था। दोस्तों, आपको बता दें कि वास्तव में Bluetooth का नाम डेनमार्क के 10वीं सदी के राजा haraldbluetooth के नाम पर रखा गया था। तो दोस्तों, है ना Bluetooth के नाम से जुड़ा एक अमेजिंग फैक्ट। दोस्तों, आपको आज का फैक्ट कैसे लगा हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा और हमारे mindcoach चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। Okay, thanks for watching.